हलो फ्रांस कैसे हैं आप बढ़िया मस्त रही और अंटर्टेन्मेंट का मज़ा लेते रहे जहां हम एक कहानियों को देखते हैं हर टीवी शो को देखिया एक ट्रैंगल लव नज़र आता है या कहें कि तोर ऐसा चल रहा है टीवी इंडस्टी में छोटे परदे पर सिर्फ ट्रैंगल लव की ही कहानिया आपको देखने को मिल रहे हैं लेकिन उसी के बीच में एक शोग ने कुछ हर्चल अजीब सी मचा दी है मैं बात कर रहे हूँ कलर्स के अभी ही को स्टाइम पहले नया शोग शुरू हुआ है कृष्णा मोहीनी जो बीहॉर्ण ड्रीम के पॉडक्शन का है इससे पहले भी जो है वो स्टार प्लस पे फाल्तू जैसा शोग ला चुके हैं ऐसे में इस्टार बंगला पे उनके काफी शो हैं काफी पॉपुलर है यह शो भी काफी हटकर है उनकी स्टोरिया काफी हटकर होती है तो ऐसे में कृष्णा मोहीनी में वो सब दिखाया जा रहा है जिसके बारे में लोग चर्चा भी नहीं करते हैं या ये कहें कि वो शेम फीर करते हैं या कहें कि इस तरह की चीजों को अवोईट करते हैं लेकिन हमें उस तरह का शो देखने को मिल रहे हैं हम पोड़क्शन और जो है चैनल और जो उसमें कृदार निभा रहे हैं हम उनकी वाकिए ही काफी जादा तारिफ कर सकते हैं या कहें कि वो काफी काबियत लायक है ऐसे में मोहन जिसका link जो है वो से अब सैप्ट ना करकर कोई और link को अपनाता है एसे में उसके अंदर feeling जो है लड़कियों वाली है और वो लड़का है ऐसी ही जो है उसी चीजों को छुपाने के लिए उसकी बेहन हर चीज के रिस्तों को तोड रही है ऐसे में जब हम इस तरह की कहानियों को टीवी पर देखते हैं तो कहीं न कहीं फैमली के बीच में या फिर इस तरह के शो की बाते करते भी हमें थोड़ा अजीब लगते हैं लेकिन मैं केत की कुलकरने जी की तारिफ करती हूँ जो अट इस टाइम मोहन का रोल निभा रही है जो की एक लड़की है लेकिन फिलहाल एक लड़के का रोल कर रही है जहां पे वो कभी सहाड़ी पहनती है तो कभी जो है उन्हें feeling आती है कि मैं एक लड़की हूँ, उनका attraction भी वैसा ही होता है, तो ऐसे समाज में बहुत से लोग हैं, जो इन चीजों को छुपाते हैं, लेकिन यहां production ने उस चीज को दर्शाया है, खुलकर बात कर रहे हैं, तो ये show काफी controversy में आ रहा है, industry में हर्च चल मचवा रहा है, industry में इसकी चर्चाय होनी सुरू हो गई है, तो आपको क्या लगता है, आने वाले टाइम में इसकी TRP क्या सबको मात दे देगी, या इस show का कुछ पता ही नहीं चलेगा, कब आया और कब चला गया, कमेंट करके जरूर बताइए, बाकी जानकारी के लिए लाइक, सब्सक्राइब, डोनों बनता है